नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं zalim lotion के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिन तक इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, zalim lotion आता है ओरिएंटल केमिकल वर्क्स कंपनी का, जो कि इंदौर की कंपनी होती है। और इसका एमआरपी है, दिखा देता हूँ आपको, इसका एमआरपी है तीस रुपये दस एम एल की पैक, दस एम एल की बॉटल का। और इसमें जो कंटेंट्स है वो है एसिड सैलिसाइलिक और tincture iodine, phenol, crystal violet इसमें डाले गए हैं, जो कि दाद खाज खुजली को ठीक करने में इस्तेमाल की जाती है। तो दोस्तों, zalim lotion आपको पता ही होगा, बहुत मशहूर दवाई है और बहुत पुराना ब्रांड है ये। उन्नीस सौ उनतीस में ये चालू हुआ था और अभी तक ये फेमस है, क्योंकि ये सही में काम करती है दाद खाज खुजली को ठीक करने के लिए। दोस्तों, इसका उपयोग पुराना दाद खाज खुजली या फिर खुजलीदार लाल चकत्ते, फंगल इन्फेक्शन, जांघों के बीच की दाद खाज खुजली, रिंग वॉर्म, चर्म रोग, एक्जिमा, डर्माटाइटिस की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए किया जाता है। ज़्यादातर इसका उपयोग दाद को ठीक करने के लिए किया जाता है। दाद जो खुजलीदार लाल चकत्ते होते हैं और जो फैलते जाते हैं उनको ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, इसका लगाने का तरीका है वो भी मैं बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको मैं शीशी थोड़ा सा खोल के दिखा देता हूँ किस प्रकार की होती है। ये देखिए दोस्तों, कांच की बॉटल होती है और इसमें ब्लू कलर की दवाई निकलती है, जामनी कलर की निकलती है थोड़ी। तो चलिए बात कर लेते हैं इसको लगाना कैसे होता है। दोस्तों, इसको किसी चीज़ में या फिर सिलाई ले लेना या फिर कोई लकड़ी का टहनी ले लेना या फिर माचिस की तिल्ली, तिल्ली माचिस की तिल्ली जो पीछे वाला हिस्सा होता है जो जलता है उसमें नहीं रुई लगानी है आपने। कोई लकड़ी ले लेना पतली सी, ठीक है, उसमें रुई लपेट के और इसमें डुबो के और फिर उस दांत खाज खुजली वाली जगह पे आपने लगाना है दिन में एक बार। दोस्तों, इसको आप लगातार एक हफ़्ता तक इस्तेमाल कर सकते हैं और जितने दिन आपके जो डॉक्टर हैं उतने दिन बताएं उतने दिन ही इसका इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि किसी को ज़्यादा या कम हो सकती है। तो वीडियो के हिसाब से नहीं आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा। हो सकता है आपको ज़्यादा हो तो आपको दो टाइम भी बता सकते हैं डॉक्टर, ठीक है, या फिर आपको एक टाइम भी बता सकते हैं। तो वैसे एक टाइम लगाया जाता है इसको ज़्यादातर और 10 से 12 दिन तक भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। तो नॉर्मली लोग जो क्या करते हैं कि इसे दो बार ही लगाते हैं, दो या तीन बार। वो जो इसको लगाने से क्या होता है कि जो दाद वाली जगह होती है उतनी जगह जल जाती है और जलने के बाद वो उधड़ जाती है, ठीक हो जाती है वहाँ की दाद, ठीक है।
और ये लगाते ही सूख भी जाती है और कपड़ों में भी नहीं लगती है, ठीक है। और इसको दोस्तों आप जैसे कि पुराना कोई दाद खाज खुजली है, ठीक है, आप इसे दिन में एक बार लगाइएगा पहले, ठीक है। और फिर आप इसे अगले दिन जब आपने लगाना है इसको दो टाइम लगा लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद एक दिन लगाना है, ऐसा आप इसे दो तीन दिन लगाइएगा। और फिर जब वो उधड़ जाए, जल जाए वहाँ की दाद, तो वहाँ से साफ़ करके, ठीक है, उसके ऊपर आप ऑइंटमेंट भी आती है, ठीक है, इन्हीं कंप इसकी कंपनी की भी आती है zalim lotion की, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर कोई लूलीकोनाजोल क्रीम आती है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब ये उधड़ जाए तब लगाना है आपने, ठीक है। और क्योंकि फंगल इन्फेक्शन जो है दोस्तों बार बार आ जाता है ठीक होने के बाद भी, तो हो सकता है इन इसको लगाने के बाद, क्रीम को लगाने के बाद भी आपका आ जाए वापस, तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए, इसके भरोसे नहीं रहना चाहिए कि हमारा यही से ठीक होगा। और चेहरे पर नाजुक जगहों पे इसका इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसको लगाने के बाद जब दाद ठीक हो जाती है तो वहाँ पे काला निशान दाग भी रह सकता है, तो आप चेहरे पे लगाने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट है, यही दोस्तों साइड इफ़ेक्ट है, नुकसान है, जलन होती है बस, और क्या, और दर्द भी हो सकता है इसको लगाने से आपको, ठीक है। तो आपको अगर जलन सहन हो जाए तो आप लगा लीजिएगा, वरना रहने दीजिएगा, ठीक है। तो इसको लगाने से जलन भी और दर्द भी हो सकता है आपको, ठीक है। तो डॉक्टर की सलाह के बिना इस्तेमाल ना करें। और आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।